हाय फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बढ़िया डेजर्ट लेकर आई हूँ साउथ इंडियन डेजर्ट जिसका नाम है मैसूर पाक। ये एक ऑथेंटिक बहुत ही यमी बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल यूनिक डेजर्ट है, जो बहुत ज़्यादा सबको पसंद आती है और बिल्कुल ही जो मैं बनाऊँगी वो बहुत ही माउथ जो कहते हैं ना, घुल जाता है मुँह में जाकर, वैसा बनकर आएगा। तो इसका प्रोपोर्शन ऐसा होता है कि एक बाउल अगर आप बेसन ले रहे हो तो दो बाउल आपको घी लेना है और दो बाउल चीनी। मीन्स जितना भी बेसन लोगे उसका डबल आपका प्रोपोर्शन होता है घी और चीनी का। तो आप घी अगर नहीं है तो रिफाइंड भी ले सकते हो, बट मैंने घी यूज़ किया क्योंकि उससे बहुत ही बढ़िया उसकी अरोमा आती है और बहुत ही सॉफ्ट बनता है। अगर आप रिफाइंड लोगे तो थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा वो, लेकिन आप बना सकते हो, उसमें भी अच्छी टेस्ट आती है। तो आप पहले आप जो घी में घी दोनों बाउल डाल दोगे एक बड़े बाउल में और जो बेसन थी उसको डाल के अच्छे से घोल लोगे। फिर कढ़ाई चढ़ाओगे गैस में, उसमें एक गिलास पानी अराउंड हाफ़ लीटर डाल करके जो चीनी थी वो चीनी डाल के उसकी चाशनी बनाओगे एक तार की। जैसे ये रेडी नहीं है, अभी एक तार भी नहीं आ रहा तो ये आप इसमें नहीं डालोगे अभी, जब तक एक तार कंप्लीट ना आए आप नहीं डालोगे चाशनी में। वो बेसन खुला हुआ डालना होता है, बट एक तार जब आ जाएगी उसके बाद देखो जैसे मैंने डाल दिया ना, अब एक तार की आ गई थी तो मैंने ये घुला हुआ बेसन घी में इस पर पलट दिया। अब बस अब आपका एक ही काम है कि इसको मीडियम आंच पे करके आपको चलाते रहना है, बिल्कुल लो भी नहीं हाई भी नहीं, मीडियम में। करीब इसमें 20 मिनट लग जाएँगे आपको इसको लगातार चलाते रहने में। और ध्यान दें कि वो चिपके ना, अगर आप छोड़ दोगे ना थोड़े देर के लिए तो 10-20 सेकंड तो चलता है, बट 10-15 सेकंड चलेगा, बट उसको छोड़ो नहीं। आपको छोड़ोगे तो अगर चिपक गया तो फिर जल जाएगी तो टेस्ट ख़राब हो जाएगी। तो कोशिश ये करें कि इसको बिल्कुल ना छोड़ें और लगातार चलाते रहें। ये कढ़ाई हल्की होने लगेगी, देखो कढ़ाई छोड़ने लगेगा, लेकिन करीब 20 से 25 मिनट आपको लग जाएँगे इस स्टेज पर पहुंचने के लिए। ये देखिए, ये ऐसे ही होता जाएगा, कढ़ाई छोड़ता जाएगा और बिल्कुल ही इस तरह से इसका लुक आएगा। करीब आधा घंटा लगता है इसको बनाने में। और दूसरी तरफ आप एक थाली ले लोगे और उसको घी से ग्रीस करके रख लोगे पहले ही, इसको उतारने से पहले मैंने करके रख लिया था, थाली में ग्रीस कर लिया था घी से। अब देखो ये स्टेज जो आ गई ना, बिल्कुल ही कढ़ाई में रहेगी नहीं, छोड़ती जाएगी कढ़ाई को। इस स्टेज में आपको तुरंत खाली करना है उस प्लेट में जिसको ग्रीस करके रखा था आपने, और उसको पूरा फैला देना है चम्मच से, और उसको कटिंग भी कर लेनी है, नहीं तो बाद में हार्ड जाने के बाद तो कटिंग नहीं हो पाती है पीसेस में। देखिए क्या बढ़िया टेक्सचर आया है, बहुत ही लजीज बनकर आया था ये, बिल्कुल ही मुंह में घुल जा रहा था। ये बहुत ही बढ़िया डिश है, इसको ट्राई कीजिए, एंजॉय कीजिए और शेयर कीजिए।